तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे Indian Coast Guard के जितने भी लाल हैं। मैं जानता हूँ जीडी, डीबी और यांत्रिक के जितने भी मेरे कैंडिडेट हैं, उनके जहन में सबसे बड़ी समस्या यही थी कि सर आखिर स्टेज टू में क्या होने वाला है। और ये समस्या आपकी नहीं थी, मुझे लगता है हर व्यक्ति इस चीज़ को लेकर के चिंतित था आखिर क्या होने वाला है। तो चलिए आज फाइनली सारा खुलासा कर देते हैं, एक क्लैरिटी आपके ब्रेन में ला देते हैं, जिससे कि जो भी बच्चे फर्दर हमारे जा रहे हैं उन्हें किसी भी तरह की दिक्कत ना हो। हम क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे, प्रोसीजर भी डिस्कस करेंगे, हर तरह की टेक्निकलिटी को मैं आपको यहाँ पे कन्वे करूँगा, जिसको आपको ध्यान से सुनना और समझना है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात बच्चा कि बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है मेरे लाल, जो आपने पढ़ा है, जितना पढ़ा है, कैपेबल पढ़ा है, बस उसके आधार पर जाइए, आप अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए क्या क्या बेसिक डिटेल है इसके विषय में बात कर लेते हैं। सबसे पहले I C G one oblique twenty twenty four के हम स्टेज टू की बात कर रहे हैं, जहां आपने एक नया वर्ड इंट्रोड्यूस किया गया था, Adaptability Test. बस इस Adaptability Test को भी इन्होंने दो हिस्से में बांट दिया, एक को नाम इन्होंने दिया असेसमेंट टेस्ट और एक को नाम दिया Adaptability Test. Assessment टेस्ट और Adaptability Test में बेसिक डिफरेंस क्या है सर? तो एक टेस्ट पूरी तरह से आपके आईक्यू को जज करने के लिए है और एक टेस्ट पूरी तरह से आपकी पर्सनैलिटी को, आपकी साइकोलॉजी को जज करने के लिए है। इसीलिए इसको दो हिस्से में बांटा गया, असेसमेंट टेस्ट और Adaptability Test के नाम से। असेसमेंट टेस्ट में इन्होंने क्या किया कि आपके सामने 40 क्वेश्चंस रखे और 30 मिनट्स का टाइम दिया और क्वेश्चंस पे ही टेक्निकली आपको टिक करना था। हाँ, अब प्रश्न यही उठता है कि सर 40 क्वेश्चंस में मिनिमम कितना सही कर दें। देखिए, ये हर बैच की रिपोर्टिंग स्ट्रेंथ के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे उन्होंने एक मानक बनाया कि हमको इतना बच्चा चाहिए और रिपोर्ट कर दिया उतना बच्चा। अब उसमें अगर बच्चा उनको 20 क्वेश्चंस करके उनकी सीट फुल हो जा रही है उस दिन की इनटेक की, तो कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर कट ऑफ हाई चला गया तो आप दिमाग में ये रखें कि 40 में कम से कम अगर आप 30 क्वेश्चंस कर रहे हैं तो आप बिल्कुल श्योर शॉट है, कोई दिक्कत का बात आपके लिए नहीं होगा। फिर इसके लिए 30 ही मिनट मिल रहा है, 40 क्वेश्चन दे रहे हैं जिसमें बच्चे ने बांट रखा है। 15 क्वेश्चन इंग्लिश के दिए हैं, 15 रीजनिंग के दिए हैं और 10 क्वेश्चन इनके जीके के हैं, ठीक है ना। रीजनिंग के अंदर थोड़ा सा अर्थमेटिक का फ्लेवर वाला जो है क्वेश्चंस भी इन्वॉल्व कर दिया गया है, ठीक है ना। बट मोटा मोटा है वो रीजनिंग, क्योंकि आईक्यू का टेस्ट है तो इंग्लिश, जीके और हमेशा रीजनिंग ही आईक्यू टेस्ट का बेस होता है बच्चा, जो Adaptability और असेसमेंट टेस्ट के अंदर स्पेशली। फिर दूसरा टेस्ट उसी के बाद जब ये वाला टेस्ट डन हो जाएगा, क्वेश्चंस बहुत ईजी है, बिल्कुल मत घबराइए, जितना पढ़े हो आप कॉन्फिडेंट हो, जाओ फाड़ के आओगे, इस बात की गारंटी मैं आपको दे रहा हूँ और जितना हमने पढ़ाया है। दूसरा Adaptability एसआरटी, जिसमें इन्होंने एग्जैक्टली आपके सामने जो क्वेश्चंस रखे हैं वो 38 क्वेश्चंस रख रहे हैं। अब ये वेरी भी कर रहा है, कुछ में हमने देखा कि, अ, बच्चे बता रहे थे कि सर 35 से जो है, अ, 36 भी है, 37 भी है, 38 भी है, 39 भी है, अप टू 40 तक मैक्सिमम ये जा सकते हैं। जो इसमें क्राइटेरिया वो डिपेंड करता है किसको कौन सी सीट दे रहे हैं। उसमें भी 30 क्वेश्चन है, ठीक है ना। और उसमें इन्होंने मानक दिया है कम से कम 20 क्वेश्चन तो आपके अप्रोच सही होने चाहिए। अब जो ये एसआरटी का टेस्ट है, Adaptability Test के अंतर्गत, इसमें बेसिकली वही क्वेश्चन जो एयरफोर्स आप दिए हैं, आपको अनुभव होगा, कोई नई चीज़ तो है नहीं कि हर सिचुएशन के नीचे आपको क्या दे दिए जाएंगे, क्वेश्चंस दे दिए जाएंगे। भाई आप कॉलेज स्कूल जा रहे हो, सडन किसी का एक्सीडेंट रोड पे देख लिया तो आप क्या करेंगे, आ, स्कूल जाएंगे, एग्जाम देने जाएंगे या उसका ट्रीटमेंट का ख्याल करेंगे, क्या अपना विचार आपको लिखना है उसके आगे, ठीक है ना। क्योंकि रिटर्न वर्क है बच्चा तो टाइम थोड़ा सा प्रेशर है, क्योंकि 30 मिनट के अंदर ही 35 से 40 क्वेश्चन हैं, उनके जवाब देने हैं, तो थोड़ा सा है ही, तो इसमें लिख के देना, वो ऑप्शन वाला यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिलेगा जैसे एयरफोर्स में आपको मिल रहा था, ठीक है ना। तो बस दिल से सटीक लिखिए, उनको सही लगना चाहिए। अगर 20 के आसपास भी सही आप कर ले रहे हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर अपना क्रमशः ये रेस है, सिटअप्स है, पुशअप्स है, जो अपना फिजिकल का पैरामीटर है वही होगा। और उसके बाद बेसिक मेडिकल यहाँ पे डन कर रहे हैं, मतलब डिटेल मेडिकल ये I N S Chilka ही ले जाके करेंगे, ठीक है ना। स्टार्टिंग में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो एडमिट कार्ड पे आपसे मांगा गया था वही डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं और उसके आधार पे वहाँ चीज़ें हो जाएंगी। तो मैं आशा करता हूँ कि सारा प्रोसेस क्लियर हो गया होगा बच्चा, कोई कंफ्यूजन आपको कहीं से कहीं तक नहीं होगा, क्लियर हो गया। असेसमेंट सर टेस्ट है सर 40 क्वेश्चन सर 30 minute. Adaptability test sir SRT के लिए जिसमें 40 क्वेश्चन के आसपास सर, उधर भी 30 मिनट, ठीक है ना। स्कोर की बात करें सर तो कट ऑफ में अपना जगह बनाने के लिए कम से कम आपको अप टू 70% स्कोर करना होगा, 70% के आसपास करेंगे तो आप मेंटली रिलैक्स रहेंगे और आप एग्जैक्टली श्योर शॉट सिलेक्शन की ओर अपने बढ़ जाएंगे। तो 70% का एजेंडा लेके आपको चलना है, करेंगे तो आप सारे ही कौन सा नेगेटिव मार्किंग है, लेकिन इतनी एक्यूरेसी कम से कम आपको मेंटेन करनी है अपनी श्योर शॉट सक्सेस के लिए। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चंस भी थोड़ा सा समझ लें किस तरह से। सबसे पहले तो डिस्कस कर लेते हैं जो आपके I Q based question है। उसमें सबसे पहले पूछा, जीके में तो पूछता ही है, प्लेइंग it my वे पुस्तक के लेखक कौन है? सब अच्छे ढंग से जानते हैं, सचिन तेंदुलकर साहब की बात हो रही है। पीएम उज्ज्वला योजना का संबंध किससे है? लाजमी सी बात है, पीएम उज्ज्वला योजना जो आई थी एलपीजी गैस के संदर्भ में आई ही थी। गांधी सागर बांध किस नदी पे है? तो आपको पता ही है, चंबल नदी पे है। बंगाल जो है सौरव किस नदी को कहा जाता है? तो दामोदर नदी को। प्रति व्यक्ति जो है कार्बन इमिशन सर्वाधिक किस देश में है? तो कतर में है। फिर आता है डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ स्थिति है? तो जिनेवा स्विट्जरलैंड, आप सब जानते हैं इस चीज़ को। चाय की खेती कहाँ होती है? तो असम और बंगाल में। न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति। कथकली किस राज्य का नृत्य है? तो केरल है बच्चा आपका। आ, लोकटक झील किस राज्य में है? तो मणिपुर में है ये। फिर उसके बाद कुछ क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं यहाँ पर, जैसे two x plus three y equal to seventy seven, तो three x plus two y is equal to seventy three, तो find the value of x and y. तो जैसे आपको पता है कि अपोजिट मल्टीप्लाई करके इसकी कैलकुलेशन आप फाइंड आउट कर लेंगे। Find the odd one out, copy, notebook, pen, तो ये आपसे रीजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है। Find the odd one out, field, form and meadow and posture. Write the second form of recent, मतलब ऐसे ही इंग्लिश के क्वेश्चन है इंटरेस्टिंग। अभी पूरा तो क्वेश्चन नहीं फाइंड आउट कर पा रहा हूँ, एक बेसिक आइडिया आपको दे दिया है मैंने। क्वेश्चंस और अपडेट आएंगे, अभी आपके सामने मैं इंटरव्यू भी लेके आऊँगा, आप निश्चिंत रहिए, जल्दी करते हैं, जिसमें जो बच्चा स्टेज टू क्लियर किया उससे आपको पूरी जर्नी का एक्सपीरियंस हम करवा देंगे। बट अंत में यही कहना चाहता हूँ कि बहुत बेसिक लेवल का टेस्ट हो रहा है, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं बच्चा, कॉन्फिडेंस के साथ जाइए, बढ़िया करिए। सारी बातें मैंने आपको बता दी है, बाकी कोई कंफ्यूजन कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, फिर से एक स्पेशल वीडियो बना के आपको अपडेट कर देंगे। चलिए, thank you so much, wish you good luck, जय हिंद, जय भारत।
सो कोस्ट गार्ड एस्पिरेंट्स, आपकी Phase 2 की टेस्ट शुरू हो चुकी है एंड I hope आप सबका टेस्ट अच्छा जा रहा होगा। जितने भी candidates आज और कल रिपोर्ट कर चुके हैं वो तो टेस्ट दे चुके हैं और काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी हमें देखने को मिल रहा है। बट जितने candidates आगे डेट में रिपोर्ट करने जा रहे हैं उन्हें Major Kalshi Classes की तरफ से बेस्ट ऑफ लक। आपको पता है कि Phase 2 टेस्ट के बाद आपका मेडिकल I N S Chilka पे होने वाला है और बहुत से candidates मेडिकली अनफिट भी हो जाएंगे। बट अभी आपके पास समय है और ज़रूरी है कि आप अभी अपने आप को मेडिकली फिट कर लें, जिसके लिए आप आ सकते हैं Major Kalshi health care centre पे और अपना प्री मेडिकल चेकअप करा सकते हैं। आपको बस कॉल करना है six three nine zero one zero three zero three zero पे। ये तो थी I C G one two thousand twenty four batch की बात। अब नेक्स्ट एग्ज़ाम भी जल्द होने वाला है और इसकी वैकेंसी भी जल्द आने वाली है, I C G zero two intake two thousand twenty four, और इसके लिए भी एक अच्छी प्रिपरेशन की जरूरत पड़ेगी। I C G one two thousand twenty four की तरह इसका कट ऑफ लो नहीं जाएगा, बट इसका कट ऑफ अच्छा खासा जाने वाला है। तो इसके लिए ज़रूरत है एक अच्छी प्रिपरेशन की, और एक अच्छी प्रिपरेशन के लिए ज़रूरत है ज्वाइन करने के लिए Major Kalshi Classes. तो आप Major Kalshi Classes के कोस्ट गार्ड बैचेज को ज्वाइन कर सकते हैं। हम ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में अपनी क्लासेस स्टार्ट कर चुके हैं। आप अगर ऑनलाइन क्लास करना चाहते हैं तो डाउनलोड करिए MKC learning app Google Play Store से, या फिर आप कॉल करिए nine six nine six double three double zero double three पर। वहीं अगर आप MKC के ऑफलाइन कैंपस में आके प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप विजिट करिए MKC offline campus Prayagraj में। आप कॉल करिए nine six nine six double three double zero double three पर। I hope इस वीडियो में आपको पूरी क्लैरिफिकेशन मिल चुकी होगी Phase 2 टेस्ट की। अगर अब भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिए। जय हिंद।